1 फरवरी को हो रहा है वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इस दिन आपको जो ट्रैप्स है वो बहुत ज़्यादा मिलेंगे, बहुत ज़्यादा आपको ट्रैप किया जाएगा।
तो अभी 2024 का बजट आने वाला है जो कि 1 फरवरी को है, तो इसके लिए सभी लोग ऑप्शन बाइंग के रिलेटेड स्ट्रेटेजीज फाइंड आउट कर रहे होंगे, जो लोग ऑप्शन बायर है, और बाकी लोग ऑप्शन सेलिंग के रिलेटेड स्ट्रेटेजीज फाइंड आउट कर रहे होंगे जो कि ऑप्शन सेलर है। तो इस बजट के वक्त मेरा क्या प्लान होने वाला है ये मैं आपको इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। इस वीडियो के अंदर जो ऑप्शन बायर्स है उनके लिए क्या बेटर रहेगा और जो ऑप्शन सेलर्स है उनके लिए क्या बेटर रहेगा और क्या बेस्ट रहेगा, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको स्क्रीन के ऊपर समझाता हूँ कि इस बजट के वक्त मेरा क्या प्लान होगा और अगर आप बाइंग करते हो तो आपका क्या प्लान होना चाहिए और सेलिंग करते हो उनका क्या प्लान होना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो इस साल जो 2024 का बजट होने वाला है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये पता होना चाहिए कि जो 1 फरवरी को हो रहा है वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसके अंदर भी वॉलेटिलिटी वैसे ही रहेगी ऐसा मुझे लगता है। तो जो 1 फरवरी का बजट है वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला, जो इलेक्शन के बाद होगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस बजट के अंदर भी आपको वॉलेटिलिटी देखने मिलेगी। अभी मैंने ऐसा क्यों कहा कि वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी अगर ये इंपॉर्टेंट नहीं है तो, क्योंकि अभी जो मार्केट जिस तरीके से एक्ट कर रहा है उस तरीके से अभी मार्केट जो है वो वॉलेटाइल हो चुका है और इलेक्शंस भी पास में आ रहा है, इसलिए इस बजट के अंदर भी उतनी नहीं बट थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी देखने मिलने वाली है। और इसके अंदर किस तरीके से मार्केट रिएक्ट करेगा इसका मैं आपको एक ओवरव्यू देना चाहता हूं। तो बजट के दिन most of the time market किस तरीके से रिएक्ट करता है वो पहले हम देख लेते हैं। 11 AM to 1 PM तक जो बजट है वो चलता है, 11 AM को स्टार्ट होता है, 1 PM को एंड होता है। इसके बीच में जब होता है तब एक्चुअल अनाउंसमेंट हो जाता है, बट मार्केट 9:15 AM को ओपन होता है और उसके बाद ओपन होने के बाद में वो क्या करेगा, एक किसी साइड तो भी वो थोड़ा बहुत मूवमेंट देगा या तो वो कुछ देर तक साइडवेज पैटर्न बनाते रहेगा। ओके, साइडवेज पैटर्न बनाने के बाद वो क्या करेगा, किसी भी एक साइड में ब्रेकआउट देगा, एक तरफ फंसाएगा और फिर तुरंत दूसरी तरफ जाएगा और पूरा दिन दूसरी तरफ जाते रहेगा और फिर डे एंड में एंड करने के लिए थोड़ा नीचे आएगा और फिर जाके एंड कर देगा। कभी कभी क्या होता है कि मार्केट ओपन होता है, सीधा ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा और फिर 12 बजे के बाद में वो क्या करेगा, एक साइड को निकल पड़ेगा। ऐसा ही सेम अपोजिट साइड में भी होता है। तो अभी बात करते हैं कि इस दिन हमें प्लान कैसे करना है और किस तरीके की ट्रैपिंग्स होती है। पहले तो मैं ट्रैपिंग्स आपको समझा देता हूं कि इस दिन कैसे आपको ट्रैप किया जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो 11 बजे से 1 पीएम तक का जो टाइम है इसके अंदर मार्केट जो है ना वो आप डिफाइन नहीं कर सकते कि ये ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, क्योंकि वो कंसोलिडेट कर रहा होता है, वो उसने अभी तक फिक्स नहीं किया होता है पर किस तरफ जाने वाला है। प्राइस एक्शन भी वो कैसे दिखाएगा कि कभी वो ऊपर जा रहा है प्राइस एक्शन के अंदर, पिछले हाइस को ब्रेक करेगा बट फिर से तुरंत क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा और लो को भी ब्रेक कर देगा और फिर से फिर अप साइड जाने के भी चांसेस हो जाते हैं। तो इस दिन आपको जो ट्रैप्स है वो बहुत ज्यादा मिलेंगे, बहुत ज्यादा आपको ट्रैप किया जाएगा। बट जो सबसे ज्यादा ट्रैप किया जाता है वो मोमेंट होता है 11 बजे से 1 पीएम के बीच में आपको most of the time trap किया जाएगा। और उससे पहले ग्यारह बजे से पहले, क्योंकि तब पूरी तरीके से जो, जो भी स्कीम्स है, जो जो भी कुछ है वो पूरे तरीके से बताया नहीं जाता है आपको। तो तब तक मार्केट जो अनकंडीशनल होता है, उसके बाद जैसे ही वो न्यूज आती है उसके बाद वो रिएक्ट करता है उस डायरेक्शन में। तो जब वो रिएक्ट करता है तब वो पहले तो अपोजिट डायरेक्शन में जाता है और उसके बाद जिस डायरेक्शन में जाना है उस डायरेक्शन में जाता है। तो पहले वो ट्रैप करता है, समझ लो कि अगर अपसाइड जाना है तो वो क्या करेगा, डाउन साइड का ब्रेकआउट दिखाएगा, सबको यहाँ पे फंसाएगा, उसके बाद वो ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये मोस्ट ऑफ द टाइम देखने मिलता है। तो इस बजट के दिन हमें क्या देखने मिल सकता है, इस बजट के दिन भी हमें एक ट्रैप देखने मिल सकता है। ट्रैप कैसे होगा कि पहले तो मार्केट नीचे जाएगा, फिर ऊपर जाएगा और फिर जाके नीचे भी जा सकता है, और फिर जाके वो मार्केट क्या करेगा, फ्लैट बंद होगा या मार्केट थोड़ा सा जहां से ओपन हुआ है वहां से थोड़ा ऊपर या थोड़ा नीचे जाके बंद हो सकता है मार्केट। तो ये हमें देखने मिल सकता है। अभी आप एज एन ऑप्शन बायर आपको क्या प्लान होना चाहिए और आपको अगर ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो आप किस तरीके से करना चाहिए। देखो, तो ऑप्शन बाइंग के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपने कोई भी पोजीशन ऐसी नहीं बनानी कि उसके अंदर आप ज्यादा टाइम होल्ड करो उस पोजीशन को। आप ट्राई करो कि आप छोटे छोटे मूव्स कैच करने का ट्राई करो, छोटे छोटे मूव्स कैच करो। आप ज्यादा बड़े मूव्स कैच करने का ट्राई मत करो बजट के टाइम, इस बजट के टाइम तो भी एटलीस्ट, ठीक है। और अगर आप मूव्स कैच भी कर रहे हो तो आपको किस टाइम में कैच करना चाहिए, आपको जो मूव्स है वो एक बजे के बाद में देखो। अगर एक बजे के बाद में आपको कुछ मोमेंटम मिल रहा है तब आप ट्राई करो और छोटे छोटे मूव्स, छोटे छोटे पॉइंट्स लेके बाहर निकल जाओ, यानी कि आप स्कैल्पिंग करके बाहर निकल सकते हो। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब भी कोई न्यूज या कुछ इवेंट होता है उस वक्त आप क्या किया करो कि आप जो भी क्वांटिटी से ट्रेड करते हो आप ट्राई करो कि आप सिर्फ दस परसेंट या पांच परसेंट क्वांटिटी से ही ट्रेड करो। उस दिन आप ट्राई करो कि भले ही आपका प्रॉफिट बढ़ाना हो बट आप ट्रेड कर रहे हो बट आपका लॉस बहुत छोटे होने चाहिए, क्योंकि इन दिनों क्या होता है कि वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा होती है और आपका स्टॉप लॉसेस जो है वो बहुत जल्दी हिट हो जाएंगे। तो आप जहां पे भी स्टॉप लॉस लगाए होंगे ना तो वो बहुत जल्दी हिट होंगे और स्टॉप लॉसेस बहुत बड़े होते हैं, क्योंकि अगर आप स्कैल्पिंग भी करने जाते हो तो जो कैंडल्स होती है वो बहुत बड़ी बड़ी कैंडल्स बनती है और उस चक्कर में क्या होता है कि स्टॉप लॉसेस जो है वो आपके बहुत बड़े हो जाते हैं और जो हिट होते हैं स्टॉप लॉस तो आपका बहुत बड़ा लॉस होता है। तो आप जो भी क्वांटिटी से ट्रेड कर रहे हो वो क्वांटिटी आपकी जो एक्चुअल क्वांटिटी है उससे बहुत ज्यादा कम होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप समझ लो कि आप चार परसेंट का स्टॉप लॉस लेते हो यूजुअली, तो आप ट्राई करो कि आप zero point twenty five percent का ही स्टॉप लॉस लो या आप छोटे से छोटा स्टॉप लॉस लो, ताकि इससे आपको साइकोलॉजिकली बहुत ज्यादा इफेक्ट ना करे। यूजुअली होता क्या है कि इस दिन आप most of the time loss कर देते हो क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा ट्रैपिंग होता है। तो इस दिन थोड़ा सा संभल के ट्रेड करना। पहला जो एक ब्रेकआउट है, जो फर्स्ट ब्रेकआउट होता है, उसे अवॉइड करो। एज एन ऑप्शन बायर जो पहला आपको दिख, कुछ भी दिख रहा होगा, कितना भी ब्रेकआउट दिख रहा होगा, बट फिर भी उसे अवॉइड करो क्योंकि वो ट्रैप होगा। आई विल सजेस्ट कि सेकंड ब्रेकआउट भी अवॉइड कर दो और जो थर्ड ब्रेकआउट है उसके ऊपर ट्रेड करो, ठीक है। तो वन पीएम के बाद भी आप ब्रेकआउट्स फाइंड आउट कर सकते हो। वन पीएम के बाद आप जो ब्रेकआउट फाइंड आउट करोगे उसके अंदर थोड़ा चांसेस आपके ज्यादा रहेंगे क्योंकि तब एक्चुअल जो न्यूज है वो हो चुका होगा और फिर जिस तरीके से मार्केट ने रिएक्ट किया है आपको एक ओवरऑल प्राइस एक्शन भी मिल जाता है। तब तक आपको एक पूरा का पूरा ओवरऑल प्राइस एक्शन मिल चुका होता है कि मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है और आपके पास आ, कुछ करने के लिए प्रॉपर प्लान बनाने के लिए एक प्रॉपर प्राइस एक्शन होता है। तो एज एन ऑप्शन बायर आपको क्या करना चाहिए, आपको छोटे मूव्स कैच करने हैं, स्कैल्पिंग करना है आपको, ठीक है। आपको स्कैल्पिंग करके छोटे मूव्स कैप्चर करके आपको साइड में बैठ जाना है। आप ट्राई करो कि आप एक या दो ट्रेड्स लो, बस इससे ज्यादा ट्रेड मत करो। बहुत ज्यादा ट्रेड करोगे तो आपका साइकोलॉजी खराब हो जाएगा और फिर आप बहुत ज्यादा लॉस कर दोगे। तो इसलिए एक से दो ट्रेड करो, अगर लॉस हुआ है तो लॉस तो क्लोज कर दो, अगर प्रॉफिट हुआ है तो प्रॉफिट में क्लोज कर दो। अभी एज एन ऑप्शन सेलर आपने क्या करना चाहिए, देखो ये दिन ना मैं पर्सनली कहूंगा मेरा प्लान जो है मैं अभी आपको बताता हूँ, ठीक है, मेरा प्लान क्या है और किस तरीके से मैं सोच रहा हूँ ऑप्शन सेलिंग के रिलेटेड। अभी फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ऑप्शन सेलिंग का समझाने के लिए एक ब्लैंक पेज पे आपको पूरी तरीके से समझाता हूँ, ठीक है। ऑप्शन सेलिंग के अंदर इस दिन होता क्या है मैं आपको ये पूरी तरीके से समझाता हूँ। ऑप्शन सेल अगर आप वन साइडेड कर रहे हो, यानी कि समझ लो कि आप सिर्फ सी या पी सेल करना चाहते हो, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आप ब्रेकआउट के ऊपर सेल करोगे और वो ब्रेकआउट फेक होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, तो आप एज एन ऑप्शन सेलर भी यहाँ पे ट्रैप हो जाओगे, ठीक है। और अगर चलो ऑप्शन सेलिंग के अंदर ब्रेकआउट चल जाता है आपका, तो आपको कब ट्रेड करना होगा, आप 1 पीएम के बाद में ट्रेड करो, ओके। अगर आप वन साइडेड ट्रेड करना चाहते हो। अगर आप नॉन डायरेक्शनल ट्रेड करना चाहते हो तो नॉन डायरेक्शनल के अंदर होता क्या है कि समझ लो आपने दूर के सी पी सेल करके रखे हैं, इस दिन वॉलेटिलिटी की वजह से होता क्या है, अगर मार्केट ऊपर गया और फिर नीचे गया और फिर ऊपर गया, तो इसके अंदर जो आप यहाँ पे जो एडजस्टमेंट है वो बहुत हार्ड हो जाती है आपके लिए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा ऊपर नीचे फ्लक्चुएट करता है और इसके बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करने की वजह से जो प्रीमियम है वो बहुत तेजी से ऊपर नीचे होते हैं, ठीक है। जो प्रीमियम है वो बहुत तेजी से ऊपर नीचे होते हैं और इसके अंदर हमें प्रॉब्लम ये आता है कि एडजस्टमेंट हम मतलब होता क्या है कि ऊपर जाता है, जिस तरह के जिस तरफ का एडजस्टमेंट किया उसके बाद फिर से नीचे आ जाता है, फिर से दूसरी तरफ एडजस्टमेंट करो, तो ये जो डीप ओटीएम्स में जो काम करते हैं इनके लिए थोड़ा डिफिकल्ट होगा। बट एट द एंड आप बहुत सारे एडजस्टमेंट करने के बाद एक परसेंट के लेने के चक्कर में आप बहुत ज़्यादा सफ़र करते हो। तो मैं ये कहूँगा कि जो लोग डीप ओटीएम इस दिन करने वाले हैं वो उस दिन के लिए अवॉइड कर सकते हैं। इस दिन के लिए आप अवॉइड करो ऑप्शन सेलिंग, क्योंकि होता क्या है कि आप एक परसेंट लेना चाहते हो बट इस दिन आपको बिग मूव की वजह से आप बहुत ज़्यादा बड़ा लॉस भी कर सकते हो। तो मेनली अगर आपको पता है कि इस दिन आप बहुत ज़्यादा लॉस कर दोगे तो इससे अच्छा है कि वो दिन अवॉइड कर दो, क्योंकि इस वक्त इस दिन क्या होता है कि दोनों तरफ मूव आने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं, क्योंकि जब अगर डाउन साइड को मूव आ रहा है तो बहुत ज्यादा प्रीमियम इंक्रीज हो जाएगा डाउन साइड का भी, और अप साइड को आ रहा है तो अप साइड का भी बहुत ज्यादा प्रीमियम इंक्रीज हो जाएगा। तो इसीलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि इस दिन जो लोग ट्रेड कर रहे हैं डीप ओटीएम्स के अंदर वो अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि ये जो बजट है इसके अंदर मूवमेंट ऐसा हो सकता है कि दोनों तरफ आए, ठीक है। तो एज एन एन पैटर्न का एन पैटर्न टाइप देखने मिल सकता है इस बजट के वक्त। तो आप लोगों को मैं सजेस्ट करूंगा कि इस दिन आप अगर डीप ओटीएम कर रहे हो तो वो आप अवॉइड कर सकते हो, उस दिन ऑप्शन सेलिंग अवॉइड कर सकते हो। और अगर आपको डीप ओटीएम्स करने ही है और आप चाहते हो कि आपको डीप ओटीएम्स के अंदर ऑप्शन सेल करना है तो आप क्या करो, एक पीएम के बाद में करो। बट एक पीएम के बाद में करने का एक ड्रॉडाउन भी है कि उस वक्त आपके पास जो प्रीमियम्स आपको मॉर्निंग में मिलते हैं और मॉर्निंग में जिस तरीके का डीके मिलता है उस तरीके का डीके नहीं मिल पाएगा। बट हाँ, 1 पीएम के बाद में भी आपको थोड़ा अच्छा डीके मिलने के चांसेस है। बट हाँ 1 पीएम के बाद में आपको वॉलेटिलिटी की वजह से अच्छे डीके मिल सकते हैं। तो आप लोग 1 पीएम के बाद ट्रेड कर सकते हो, क्योंकि 1 पीएम के बाद आपको डीके भी अच्छा मिलेगा और वॉलेटिलिटी थोड़ा शांत हो चुका होगा, और या तो अगर मूवमेंट भी आ रहा होगा तो किसी एक साइड में जा रहा होगा मार्केट, तो उसको आप थोड़ा झेल सकते हो, बल्कि ये सुबह का जो मार्केट है ये आपके लिए थोड़ा हार्ड रहेगा। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आप करना ही चाहते हो तो 1 पीएम के बाद में करो। अभी हम बात करते हैं कि मेरा प्लान कैसे होने वाला है। मैं जो trading करता हूँ वो डीप ओटीएम्स में नहीं करता हूँ, मैं एटीएम के पास में 3 स्ट्राइक प्लस ओटीएम के अंदर ट्रेड करता हूँ या एटीएम के अंदर ट्रेड करता हूँ। तो मेरे लिए क्या प्लान होना चाहिए और मैं अगर ट्रेड लेता हूं तो मेरे साथ क्या हो सकता है। तो ऐसे इवेंट्स के दिन क्या होता है कि बहुत बड़े कैंडल्स बनते हैं। बहुत बड़े कैंडल्स बनने की वजह से होता क्या है कि अगर समझ लो यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना और यहाँ पे फिर एक बड़ा रेड कैंडल बना, तो मेरी जो स्ट्रेटेजी है उसके अंदर होता यह है कि अगर मैं ओटीएम ओटीएम सेल करके रख रहा हूँ, ठीक है, समझ लो 1 स्ट्राइक प्राइस ओटीएम या एटीएम मैंने सेल किया हुआ है, ठीक है, 1 स्ट्राइक प्राइस ओटीएम या एटीएम मैंने सीईपी सेल किया हुआ है, मैंने यहाँ पे एक स्ट्रेडल बनाया है और यहाँ पे एक स्ट्रैंगल बनाया हुआ है जिसके अंदर मैंने 5 के ओटीएम सेल करके रखे हैं। तो इस दिन यूजुअली होता क्या है कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो मार्केट जो है बिग कैंडल्स बना रहा है और उसके बाद मार्केट जो है इनडिसाइसिव है, मार्केट पहले ऊपर जाता है फिर नीचे आता है और फिर जाके किसी डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है, या तो फिर वहीं पे रुका रहेगा अगर कुछ भी नहीं है तो। तो मार्केट के अंदर हो क्या जाता है इस दिन कि यहाँ पे मैंने पोजीशन बनाया, इसके बाद ये ऊपर जाएगा, मेरा एक साइड का ऐसे लीड करेगा, फिर नीचे आएगा, फिर दूसरे साइड का ऐसे लीड करेगा, फिर से ऊपर जाएगा, फिर मैं और एक ट्रेड पंचअप किया तो उसके अंदर भी एक साइड का एसएल, दूसरे साइड का एसएल और फिर तीसरे ट्रेड के अंदर शायद से मुझे प्रॉफिट हो सकता है। बट उसके अंदर भी होगा क्या कि ये दो ट्रेड मिला के मुझे लॉस है, तो ओवरऑल मैं इसके अंदर लॉस में एंड करूंगा। इस दिन मैं ऑप्शन सेलिंग करता हूं तो मैं ट्रैप हो जाऊंगा, क्योंकि मैं बहुत पास में ओटीएम्स में सेल करता हूं और उसके अंदर जो भी मेरा डायरेक्शनल स्टॉप लॉस होगा या नॉन डायरेक्शनल भी स्टॉप लॉस लगाता हूं मैं, तब भी वो हिट होने के ज्यादा चांसेस है, क्योंकि वॉलेटाइल बहुत ज्यादा है। इतने बड़े कैंडल्स बनते हैं कि 3-4 कैंडल के अंदर इजीली मेरा जो अपसाइड का भी स्टॉप लॉस है या डाउन अपसाइड का, अगर अपसाइड जाता है तो अपसाइड का स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और अगर डाउन साइड का मेरा स्टॉप लॉस है तो वो भी हिट होने के ज्यादा चांसेस है। इसके अंदर जो मेरे स्टॉप लॉसेस होंगे वो बहुत इजीली हिट हो जाएंगे, क्योंकि जो एटीएम और 3 स्ट्राइक प्राइस जो ओटीएम है उसके अंदर बहुत ज्यादा मूवमेंट देखने मिलेगा। तो इसीलिए आ, मेरा ये प्लान होने वाला है इस दिन कि मैं इस दिन trading अवॉइड करूंगा, क्योंकि मैं हर वक्त जब भी बजट होता है तब मैं जो ट्रेड्स है वो अवॉइड करता हूँ। क्यों अवॉइड करता हूँ? क्योंकि उस दिन जो स्पाइक्स है वो बहुत ज्यादा आते हैं और उस वजह से जो एसएल्स है जो मैं डायरेक्शनल और नॉन डायरेक्शनल करता हूँ उसके अंदर एसएल्स फ्रीक्वेंटली हिट होते हैं, तो इसीलिए मैं अवॉइड करता हूँ। इस दिन मैं ट्रेड कर सकता हूँ कब? 1 पीएम के बाद में मैं इजीली ट्रेड कर सकता हूँ, बट मैं 1 पीएम के बाद में ट्रेड नहीं करूंगा क्योंकि मुझे उतना बेनिफिट नहीं होगा जितना मैं रिस्क ले रहा हूँ। तो इसीलिए मैं 1 पीएम के बाद में भी ट्रेड नहीं करूंगा और ये दिन मैं ट्रेड नहीं लेने वाला। इसका मैंने आपको क्लियरली रीजन बताया है कि क्या होने वाला है। मैंने आपको इसके अंदर ऑप्शन बाइंग के लिए क्या करना चाहिए वो भी समझाया है और एज एन ऑप्शन सेलर आपको क्या करना चाहिए वो भी समझाया है। अगर आप डायरेक्शनल ट्रेड कर रहे हो ऑप्शन सेलिंग के लिए तो आप 1 पीएम के बाद में कर सकते हो। अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो छोटे छोटे मूव्स कैच करो, स्कैल्पिंग करो। अगर आप ऑप्शन सेलिंग मेरी तरीके से कर रहे हो, आप पास में रहते हो एटीएम के पास में, तो मैं कहूंगा कि आप अवॉइड कर सकते हो उस दिन trading को। देखो अवॉइड करना भी एक ट्रेड होता है, क्यों? क्योंकि आप उस दिन सोच समझ के आप डिसीजन ले रहे हो कि आप उस दिन ट्रेड नहीं करोगे, क्योंकि हर दिन पैसा बनाना जरूरी नहीं है। आपको अगर किसी दिन लग रहा है कि इस दिन हमारा एनालिसिस या हमारा जो प्लान है जिस तरीके से हम करते हैं हर दिन ट्रेड, वो अगर नहीं चलेगा तो आप उस दिन ट्रेड को जो अवॉइड कर सकते हो। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, bye bye.